जेहिन दोस्तों स्वागत है आप सभी का Mr. Academy जबलपुर में प्रसासनिक सब्दवली की इस रंखला के अंतरगत आज हम चर्चा करने जा रहे हैं E से बनने वाले सभी वर्ड और उनकी मीनिंग की तो चलिए ठीक है हम बिना समय गवाई से प्रारंब करें आपके सामने यहाँ पर एक image है जिसमें सबसे पहले है E Governance E Governance का अर्थ होता है E सासन या Electronic सासन Next word है earliest possible और earliest possible का अर्थ होता है यथा सीक्र Next है early retirement याने समय से पहले सेवा निवर्ती या समय पूर्ग सेवा निवर्ती इयर मार्क याने की चिन्हित करना, उदिस्ट करना, अर्ण लीव्ड याने की अर्जित छुट्टी जिसे हम EL कहते हैं अर्णिस्ट मनी याने की बयाना, अर्णिंग कैपसिटी याने की अर्जन चमता, इको फ्रेंडली अर्थात परियावरन अनकूल इसके बाद है एकोलोजी, एकोलोजी का अर्थ होता है पारिस्थित की, नेक्स्ट वर्ड है एकोनोमिकल याने की कम खर्चीला, सस्ता, मितवेई, किफायती, नेक्स्ट वर्ड है एकोनोमी, एकोनोमी का अर्थ होता है अर्थ विवस्था या बचत, एडिटिंग याने की स सामपादन, next word है education यहने की सिक्छा, effect, effect का अर्थ होता है प्रभाव, लागू, आशे, परणाम, इत्यादी, effect यहने की सामान, next word है efficiency यहां पर आपको बता दें कि जो भी हमारी meaning है, जो भी word है, उसका हमें अर्थ पता होना चाहिए, हमारी जो लड़ाई है केवल और केवल यह यहां पर दोस्तों हमें उसका mean पता होना चाहिए, उसका हिंदी क्या है या यदि हिंदी की रूप में आ जाए तो वहां पर हमें उसका English पता होना चाहिए, next word है electoral, role, यहने की मतदाता, सूची, next word है electorate, यहने की निरवाचिनशित, यह निरवाचक मंडल, next है eligibility, eligibility का अर्थ होता है पात्रता, next है eliminate, यहने की बाहर हो जाना, निकाल देना, embrace, यहने की उल्जन में डालना, embassy, यहने राजदूतावाश, emergency, यहने आपात या आपात काल, next word है immigrant, यहने की उत्प्रवासी, next, employee, यहने काम पर रखना, employee, यहने की कर्मचारी, employment, यहने की रोजगार, सेवा इंपावर, यहने ससक्त करना, inact, यहने अधेनेमित बनाना, या अधेनेमित करना, next word है incase, इसका अर्थ होता है चेक, नगदी करन, या बुनाना, इत्यादी, inclosed, यहने की साथ का लगान, आनुलगन करना, या बंद करना, encourage, encourage का अर्थ होता है उत्साहित करना, encroachment, यहने की पीछे हस्ताक्षर कर, प्रष्टांकन करना, इत्यादी, next word है indoment, यहने दान, अक्षे, निधी, प्रतिभा, इत्यादी, enforce, लागू करना, प्रवरतन करना, इत्यादी, engage, engage का अर्थ होता है काम पर लगाना, या नियुक्त करना, next है enhancement, यहने की व्रधी, बढ़ुत्री, next है enjoin, यहने आदेश देना, हुक्म देना, इत्यादी, next word है enlist, सहायता लेना, भरती करना, भरती होना, नाम लिखना, इत्यादी, next word है inquiry, inquiry का अर्थ होता है पूस्ताच, जाच, इत्यादी, enroll, enroll का अर्थ होता है नाम लिखना, भरती करना, next word है ensuring, ensuring का अर्थ होता है घटना की बात का. Next word है ensure. Ensure का अर्थ होता है सुनिश्चित करना या आस्वस्त करना. Next है inter. Inter का अर्थ होता है दर्ज करना, प्रविश करना, प्रविश्ट करना. Entrepreneur. इसे आप entrepreneur या interpreter भी कहते हैं इसका अर्थ होता है उद्यमी, उद्यम करता. Enterprise याने उद्यम. Entertain, याने सतकार आकदारी रासी, entrepreneurship यानि की उद्ध मिता, next word है interest जिसका अर्थ होता है सौपना, next word entry, entry का अर्थ होता है प्रविस्टी, प्रवेश, इत्यादी, next word है enumeration, enumeration का अर्थ होता है गणना या गिनना इत्यादी, in y, in y का अर्थ होता है दूद, next word है equitable जिसका अर्थ होता है समान, न करना उनमुलन करना इर्रेटा का अर्थ होता है सुध्धी पत्र स्कोर्ड ऐरर और्री होता है तोटी या भूल्रूर्र 10 इन्ट lucky नंग इसका अर्थ होता है भूल कॉल Alsocular Circadverse करने की व्रद्धी बढ़ हुद्त्री इत्यादी सकीं एसकोर्ट रखिक और अर्थ होता है अनिवार, इस्टीमेट का अर्थ होता है अनुमान या प्राकलन या अनुमान करना या किसी चीज को आकना ethics, ethics का अर्थ होता है नीती सास्त्र, नेतिक्ता, आचार नीती इत्यादी, इवेट इवेट का अर्थ होता है चोरी करना, छिपाना, टालना evolution, evolution का अर्थ होता है चाच करना, परक करना, या मुलांकन करना इत्यादी, even number इवन नमबर का अर्थ होता है समसंख्या, याने की अंतिम, फलस्वरूब, संभावित, एक्षन, एक्षन का अर्थ होता है बेदखली, एविदेंस, एविदेंस का अर्थ होता है सबूत, साक्ष, इत्यादी, एक्स, एक्स का अर्थ होता है पूर्व, एक्जेक्ट, एक्जे अतिवादिता या अतिअधिकता या जादा अधिक, एक्सचेंज, एक्सचेंज का अर्थ होता है आदान प्रतान या अदला बदली, या विनी में, एक्सचेकर, एक्सचेकर का अर्थ होता है सरकारिक हजाना, एक्सट वर्ड है एक्साइस ड्यूटी, जिसका अर्थ होता है छमा करना या बहाना बनाना या बहाने इत्यादी, एक्सक्यूट याने की काम पूरा करना, निस्पादन करना, एक्सक्यूटिव, एक्सक्यूटिव का अर्थ होता है कारेपाली का पदनाम, कारेपाल, अधिकारी, इत्यादी, एक्सक्यूटर याने की निस्वादक, एक्सरस से बाहर भारत बाहर नेक्स्ट है एक्जिट एक्जिट का अर्थ होता है निकास निर्गम निकास द्वार बाहर होना इत्यादी नेक्स्ट है एक्जिट पॉल्सी एक्जिट पॉल्सी का अर्थ होता है बहिर गमन नीती एक्जॉन्रेट इसका अर्थ होता है दोस्मुक्त करन next H for Exp GIRrils मैं मैंनों को को दो होता है विसतार प्रशार इत्यादी एक्स पेल एक्सन का अर्थ होता है दिकाल न्मसित्फ YE Legs इंहान चाहतिम् 빨리 है एकस्पिरेशन एक्समापन नेक्स वर्ड है एक्सक्रिमेंट यहने प्रयोग परिक्षण इत्यादी, explicit याने साफ, इसपर्स्ट या मुखर, इत्यादी, next word है exploration, exploration याने खोज, समनवेशन, इत्यादी, explore याने खोज करना, पता लगाना, next word है export, export का अर्थ होता है निर्यात करना, export, import या exam, इसका अर्थ होता है आयात, निर्यात, next word है express, express का अर्थ होता है अभिव्यक तेस्टरिय गोशा कि मेगारा सpelना बिल् posible कि उन्पकर आगंदेशन् attendance निकालना निश्काशन का अर्थ होता है बढ़ाना विस्तार करना इत्यादी में श्र selfish गश्तेंशिव जिसका अर्थ होता है व््यापक्त विसत्रत keck was external external का अर्थ होता है बाहरी यह विदेसी next है extortion यहने कि धन एठना extra यहने अतिरिक्त एक्सट्रा ओर्डिनरी यहने असाधारन एक्सट्रा वेजंट यहने फिजूल खर्ची अपिवियाई next है extremist यहने कि उग्रवादी चरम पंध् gjort यह अतिवादी और इक और है जो हमारा अंतिम है आई विटनेस आई विटनेस का अर्थ होता है प्रित्यक्षिदर्सी, साक्षी, यह चस्मदीद, गवा तो यहाँ पर दोस्वाब की जो E के वर्ड है जो E की सीरीज है वो कम्प्रीट होती है और इसके बाद हमारी मुलकात होगी नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम चर्चा करेंगे इसके आंगे की कड़ी को तो चलिए ठीक है आज आपसे विदा लेते हैं मुलकात जल्द, धन्यवाद, जय हिंच, भारत